जालोर वालों ने हराया है बड़ास्ता है इस मत आता तो जालोर के लोड़ा लोगसबा चुनाओ का रिजल्ट आते ही एक लोगसबा सीट काफी चर्शा में वजह है यहाँ पर और्वमुख्यमंती अश्वगैलोर के बेटे वैबो गैलोर की हार वैबो गैलोत लगातार दूसरी बार लोगसबा चुनाओ हार गये हैं इस बार जालोर सीट से वो चुनाओ हारे हैं और इससे पहले वे अपने पिता के घ्रैस जिले और जोदपूर से 2019 में चुनाओ हार गये थे इस हार के बाद एक चर्चा सबसे जादा है कि इस सीट पर यदी सचिन पाइलेट रहनी करते तो शायद वैबो गैलोत जीत गए होते हाला कि इस बात में कितनी सच्चा ही है ये तो साफ नहीं है पर माना ये जा रहा है कि विदान सबा की तरह लोगसबा चुनाओ में भी प पत्रकारों से बादशीत भी कि और पत्रकारों के सवालों का ऐसा जवाब दे दिया कि अब दोनों के बयान चर्चाओं में बने हुए हैं वैबो गैलोत की हार का कारण पूछा गया तो सचिन पाइलेट ने कहा कि वैबो जालोर से क्यों नहीं चीते ये बात गैलोट जी प अब आप लेगर आए कॉंग्रेस परिवार ते अंग्रेस के अग्रूप परिवार के सदिशने थे और आप जलूर आप शरीपा तो जानुर के नतिज़े पर क्या कहेंगे जानुर के नतिज़ा से राइस तो तो अब शुद्धिया ने मस्बूत ही से ताम इस तरह से आपने बांगर पर जाए जवाब करें तो पर देश के वादाता तयार थे पर उच्छ तरह का वादा इस तो पर बनाया गया इसकी बांतिवाइए की चार्शो पाट ने तो लिए विए पाड़ में परिए के अंद अबरेशी हीड्म दे को किसी बड़िवार्ते अनुगा ज़ालोर के नतीज़ से फैस तक हमां लोगो के यह सबसे कदावार नेता भी अहे पतलदा पचेश से है वरसों से हैं लोगो कि राज़ी पर आलायो फोलों के आलों ने आट अश्टम जालवर वाला की वोल था रहा नहीं या किसी ओर कभी था मत आता तो जालवर के था